Hey guys, welcome back to my channel. जैसे कि आपको पता ही होगा कि Tata Curvv का ग्लोबल डेब्यू सेवेंथ ऑफ अगस्त को इंडिया में होने वाला है और अभी तक आपने इसके जितने भी यूट्यूब पर रिव्यूज देखे होंगे उसमें बस आपने इसका एक्सटीरियर ही देखा होगा, क्योंकि टाटा मोटर्स ने ना तो इसका इंटीरियर और ना तो इसके इंटीरियर के फीचर्स अपने को बताए हैं। पर अभी कुछ घंटे पहले, मतलब ये वीडियो शूट करने से एक घंटे पहले ही इसके कुछ इंटीरियर इंफॉर्मेशन इंटरनेट पर लीक हो चुके हैं। Tata Curvv EV की बात करें तो इसमें आपको 12 इंच की इंफोटेनमेंट टचस्क्रीन मिलेगी with wireless Apple CarPlay and wireless Android Auto. ये टचस्क्रीन आपको हार्मन कार्डन ब्रांड की तरफ से सोर्स्ड की हुई मिलेगी। साथ ही में Tata Curvv EV में आपको नो स्पीकर का JBL साउंड सिस्टम मिलेगा और इसमें आपको एक 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिलेगा। साथ ही में इसके कुछ और फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको सीट्स पर लेदरेट अपहोल्स्ट्री और वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगे, मतलब आगे के दो सीट्स वेंटिलेटेड होंगे। साथ ही में इसमें आपको टाटा मोटर्स की आयरा 2.0 कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी मिलेगी विद आर्केड डॉट ई वी और इसमें आपको भाई 15 ओ टी टी ऐप्स का सपोर्ट मिलने वाला है, मतलब आप अपनी Tata Curvv की स्क्रीन पर ही नेटफ्लिक्स या अमेजॉन प्राइम कुछ भी देख सकते हो। साथ ही में इसमें आपको लेवल 2 एडास भी मिलने वाला है विद ड्राइवर्स ड्रोजीनेस डिटेक्शन, मतलब ये कार अपने आप से ही ब्रेक मारेगी, अपने आप से ही मतलब हाईवे पर थोड़ा स्टीयरिंग वगैरह टर्न करेगी। और सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो Tata Curvv EV में आपको 6 एयरबैग्स मिलने वाले हैं। साथ ही में इसमें आपको 360 degree parking camera, front and rear parking sensors, all 4 disc brakes, electric parking brake with auto hold function, ये सारे सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं। और ऐसा एक्सपेक्टेड है, मतलब एक्सपेक्टेड क्या यार, टाटा मोटर्स जाने ही सेफ्टी के लिए जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है Tata Curvv और Curvv EV दोनों में आपको 5 स्टार्स की ग्लोबल एनकैप सेफ्टी रेटिंग मिलेगी। और इसके रियल वर्ल्ड इमेजेस भी थोड़े लीक हुए हैं, उसमें दिख रहा है कि ये कार आपको डायटोना ग्रे, टाटा मोटर्स के डायटोना ग्रे कलर में पेंटेड मिलती है। और इसमें आपको अगर गौर से देखें तो यहाँ आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स और ये फंक्शनल एयर वेंट्स भी देखने को मिल रहे हैं। और इसके बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आपको इसके कनेक्टेड एलईडी टेल लैंप्स देखने को मिल रहे हैं। और इस एसयूवी में आपको काफी बढ़िया अलॉय व्हील्स भी देखने को मिलने वाले हैं। और मेन बात, इसके डोर हैंडल्स की जगह आपको पॉपअप डोर हैंडल्स मिलेंगे लाइक द XUV 700। और इसके बैक साइड की भी बात करें तो इसमें आपको ब्लैक्ड आउट बम्पर मिलता है विथ रिफ्लेक्टर्स और यहाँ आपको उसके थोड़े ही ऊपर Tata Curvv की बैजिंग भी मिलती है इन क्रोम फिनिश। और ऐसा एक्सपेक्टेड है कि इस Curvv EV में आपको लगभग 500 किलोमीटर की रेंज मिलेगी ऑन अ सिंगल चार्ज। और इसके पेट्रोल डीजल वाले इंजन की बात करें तो Tata Curvv में आपको 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और नेक्सॉन वाला ही सेम एक 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलेगा। तो अभी तक तो भाई इसकी इतनी इन्फॉर्मेशन आउट हुई है और जब ये 7 अगस्त को लॉन्च होगी Curvv EV, तब मैं इसका कंपैरिजन नेक्सॉन EV के साथ करने वाला हूँ। तो उसको देखने के लिए भाई यार आप प्लीज़ वीडियो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल वाला आइकन है उसे भी प्रेस करके ऑन कर देना यार। चलो ठीक है फिर, thank you, tata, bye bye.